नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर आपको बता दें कि अभी राष्ट्रपति चुनाव का मतदान जारी है और इसको लेकर के जहां एनडीए की ओर से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार Draupadi Murmu को बनाया गया है, तो इसी के साथ ही विपक्षी पार्टी के उम्मीदवार yashwant sinha हैं। आपको बता दें Draupadi Murmu को लगातार विपक्षियों का भी समर्थन मिल रहा है और इसी को देखते हुए आज जहां मतदान जारी हुआ तो प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi, CM Yogi, BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, Amit Shah, अनुराग ठाकुर, हेमा मालिनी समेत तमाम लोगों ने अपना मतदान किया। इसी के साथ ही आपको बता दें जहां विपक्षियों का भी समर्थन लगातार Draupadi Murmu को लेकर के देखने को मिल रहा है, तो इससे TMC पार्टी के जो सांसद हैं वो भी कहीं ना कहीं, अ, जो है घबराए हुए हैं और इसको लेकर के BJP के IT cell Amit Malviya ने एक ट्वीट कर लिखा कि जहां क्रॉस voting का डर सता रहा है TMC पार्टी को कि उनके जो, अ, सांसद हैं वो कहीं Draupadi Murmu को वोट ना कर दे, इसको लेकर के शुभेंदु अधिकारी के खिलाफ एक TMC कार्यकर्ता ने झूठी एफआईआर दर्ज करवाई है कि वो राष्ट्रपति चुनाव में धांधली करने का प्रयास कर रहे हैं। इसी के साथ ही आपको बता दें तमाम जो नेता हैं और CM हैं उनका भी बयान लगातार आ रहा है Draupadi Murmu को लेकर के और सभी का लगभग यही कहना है कि इस बार एक आदिवासी बेटी राष्ट्रपति पद के लिए खड़ी हुई है और 100% उनका जीतना तय है। इसी के साथ ही आपको बता दें महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने भी अपना वोट दिया है। इसी के साथ ही आशीष शेलार ने कहा है कि Draupadi Murmu का जीतना लगभग तय है। इसी आपको बता दें मेघालय के CM ने यह दावा किया है कि TMC के ज्यादातर सांसद जो है क्रॉस voting कर सकते हैं और Draupadi Murmu को अपना समर्थन दे सकते हैं। यानी कि यह कहना गलत नहीं होगा कि yashwant sinha को उनकी ही पार्टी TMC भी सपोर्ट करती हुई नहीं दिखाई दे रही है, जहां mamata banerjee ने पहले ही यह बयान देकर के कहीं ना कहीं विपक्षियों का वो साथ छोड़ते हुए दिखाई दी थी कि Draupadi Murmu का जीतना लगभग तय है, उनकी जीत की आशंकाएं ज्यादा है। और इसी के साथ ही आपको बता दें कि yashwant sinha के खुद जो बेटे हैं जयंत सिन्हा, वो भी अपना राजधर्म निभा रहे हैं, यानी कि वो BJP पार्टी से हैं और उनका भी जो समर्थन है वो Draupadi Murmu को जा रहा है। यानी कि ना तो TMC के जो सांसद है उनका वोट yashwant sinha को जाता हुआ दिखाई दे रहा है और ना ही उनके जो बेटे हैं वो भी yashwant sinha को सपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसी के एवज में अगर हम देखें तो Draupadi Murmu को जहां एनडीए की ओर से लगातार उनके सांसदों का समर्थन मिल रहा है, तो इसी के साथ ही तमाम जो विपक्षी पार्टी हैं, चाहे फिर वो जेएमएम हो, इसी के साथ ही सुभाषपा हो।
कालखंड एक प्रकार से बहुत महत्वपूर्ण है। ये आजादी के अमृत महोत्सव का कालखंड है। 15 अगस्त का विशेष महत्व है और आने वाले 25 साल के लिए देश जब शताब्दी मनाएगा तो हमारी 25 साल की यात्रा कैसी रहे, हम कितनी तेज गति से चले, कितनी नई ऊंचाइयों को पार करें, इसके संकल्प लेने का एक कालखंड है। ये सत्र इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि इसी समय राष्ट्रपति पद और उपराष्ट्रपति पद के चुनाव हो रहे हैं, आज मतदान भी हो रहा है और इसी कालखंड में देश को नए राष्ट्रपति, नए उपराष्ट्रपति, उनका मार्गदर्शन प्रारंभ होगा। हम हमेशा सदन को संवाद का एक सक्षम माध्यम मानते हैं, तीर्थ क्षेत्र मानते हैं, जहां खुले मन से संवाद हो, जरूरत पड़े तो वाद विवाद हो, आलोचना भी हो, बहुत उत्तम प्रकार का एनालिसिस करके चीजों का बारीकियों से विश्लेषण हो, ताकि नीति और निर्णयों में बहुत ही सकारात्मक योगदान हो सके।
मैं सभी आदरणीय सांसदों से यही आग्रह करूंगा कि गहन चिंतन, गहन चर्चा, उत्तम चर्चा और सदन को हम जितना ज्यादा प्रोडक्टिव बना सके, सदन को जितना ज्यादा फ्रूटफुल बना सके, उसलिए सबका सहयोग हो और सबके प्रयास से ही लोकतंत्र चलता है, सबके प्रयास से ही सदन चलता है, सबके प्रयास से ही सदन उत्तम निर्णय करता है। और इसलिए सदन की गरिमा बढ़ाने के लिए भी हम सब अपने कर्तव्यों का निर्वाह करते हुए इस सत्र का राष्ट्रहित में सर्वाधिक उपयोग करें और हर पल याद रखें कि आजादी के लिए जिन्होंने अपनी जवानी खपा दी, अपना जीवन खपा दिया, जिंदगी जेलों में काटी, कुछ ने शहादत स्वीकार की, उनके सपनों को ध्यान में रखते हुए और जब 15 अगस्त सामने है तब सदन का सर्वाधिक सकारात्मक उपयोग हो, यही मेरी सबसे प्रार्थना है। आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
या फिर पंजाब की शिरोमणि अकाली दल हो, तमाम जो विपक्षी पार्टी है, भले वो इस वक्त एनडीए के साथ खड़ी है और Draupadi Murmu को समर्थन करते हुए दिखाई दे रहे हैं, उनके पक्ष में वोट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें, राष्ट्रपति चुनाव के लिए voting जारी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi, गृह मंत्री Amit Shah, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, उत्तर प्रदेश के CM Yogi adityanath, ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, गुजरात के CM भूपेंद्र पटेल, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और असम के CM हेमंत बिस्वा शर्मा ने राष्ट्रपति चुनाव के लिए अपना मतदान किया है। आपको बता दें कि वहीं गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने भी मतदान कर कहा कि गोवा में राष्ट्रपति चुनाव के लिए 100% voting होगी और हमें पूरी उम्मीद है कि Draupadi Murmu जी को ज्यादा से ज्यादा वोट मिलेंगे। इसी के साथ ही BJP की सांसद हेमा मालिनी ने भी संसद में राष्ट्रपति चुनाव के लिए अपना वोट डाला। वहीं आपको बता दें, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री और Congress सांसद Manmohan Singh ने भी संसद में भारत के राष्ट्रपति पद के लिए हो रहे चुनाव में अपना योगदान दिया, अपना मतदान दिया। इसी के साथ ही मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने देहरादून में राष्ट्रपति चुनाव के लिए मतदान किया। तो आपको बता दें, वहीं एक और बड़ी खबर यह भी आ रही है कि मेघालय के CM कोनराड संगमा ने दावा किया है कि TMC विधायक Draupadi Murmu को क्रॉस वोट किया जा सकता है। इसी के साथ ही ये कहना गलत नहीं होगा कि yashwant sinha को उनकी ही पार्टी यानी कि TMC से वोट मिलते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें, BJP के IT head Amit Malviya ने भी ट्वीट कर ये कहा है कि mamata banerjee के आदिवासी विरोधी रुख के खिलाफ TMC विधायक श्रीमती Draupadi Murmu के पक्ष में वोट कर सकते हैं और इस बात से घबराए हुए एक हताश TMC ने एक हताश TMC कार्यकर्ता ने BJP के नेता शुभेंदु अधिकारी को लेकर के एक एफआईआर दर्ज करवाई है, जिसमें यह कहा गया है कि वो राष्ट्रपति चुनाव को लेकर के धांधली करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बता दें, आज देश के सोलहवें राष्ट्रपति के चुनाव के लिए मतदान जारी है और इस मतदान में कुल अड़तालीस सौ निर्वाचित सांसद और विधायक हिस्सा ले रहे हैं। चुनाव में एनडीए उम्मीदवार Draupadi Murmu की जीत और इसके साथ ही देश के शीर्ष संवैधानिक पद पर पहली बार आदिवासी महिला की ताजपोशी लगभग तय है। 27 दलों के समर्थन के साथ Draupadi Murmu का पलड़ा लगातार भारी दिखाई दे रहा है। तो, तो वहीं महज चौदह दलों का समर्थन के साथ yashwant sinha को करीब तीन लाख बासठ हजार वोट ही मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। आपको बता दें, BJP के नेता और महाराष्ट्र विधानसभा में मुख्य सचेतक आशीष शेलार ने कहा कि एनडीए की राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार Draupadi Murmu की जीत तय है। हमें पूरा विश्वास है कि वो महाराष्ट्र से रिकॉर्ड वोट हासिल करेंगी। इसी के साथ ही मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी अपना मतदान किया और कहा कि आज मध्य प्रदेश में हमारे विधायक राष्ट्रपति चुनाव के लिए voting कर रहे हैं। एक आदिवासी बेटी भारत की बेटी राष्ट्रपति बनेगी। इसे लेकर आम लोगों में भी खासा उत्साह है, जो कि भारत के लोकतंत्र की विशेषता को दिखाता है। इसी के साथ ही असम के मंत्री संजय किशन ने कहा कि देश में पहली बार एक आदिवासी को ऐसा स्थान दिया गया है। मैं आशा करता हूं कि यहां राजनीति से बाहर आकर सभी Draupadi Murmu जी को वोट प्रदान करेंगे। मैं अपना वोट Draupadi Murmu को ही दूंगा। इसी के साथ ही दार्जिलिंग से BJP विधायक नीरज तामंग जिम्बा ने कहा कि राष्ट्रपति चुनाव महज एक औपचारिकता है, वो पहले ही जीत चुकी है। आंकड़े कहते हैं कि Draupadi Murmu देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनेंगी। खुशी का मौका है, हर तरफ से समर्थन मिल रहा है, ये ऐतिहासिक है। इसी के साथ ही आपको बता दें, हिमाचल प्रदेश के CM जयराम ठाकुर ने कहा कि इतने वरिष्ठ पद के लिए एक आदिवासी महिला चुनाव लड़ रही हैं और ये अपने आप में ऐतिहासिक है। मुझे पूरी उम्मीद है कि उनकी शानदार जीत होगी। हिमाचल से सभी विधायकों ने वोट डाला है और मुझे यकीन है कि हमारे सारे वोट उन्हें ही गए हैं, वो जरूर जीतेंगी। इसी के साथ ही आपको बता दें कि राष्ट्रपति चुनाव में लोकसभा, राज्यसभा और राज्यों के विधानसभा के सदस्य वोट डालते हैं। 245 सदस्यों वाली राज्यसभा में से 233 सांसद ही वोट डाल सकते हैं। 12 मनोनीत सांसद इस चुनाव में वोट नहीं डालते हैं। इसके साथ ही लोकसभा के सभी पाँच सदस्य voting में हिस्सा लेंगे। इनमें आजमगढ़, रामपुर और संगरूर में हुए हालिया उपचुनाव के विजेता सांसद भी शामिल होंगे। इसके अलावा सभी राज्यों के कुल 4033 विधायक भी राष्ट्रपति चुनाव के लिए वोट डालेंगे। इस तरीके से राष्ट्रपति चुनाव में कुल मतदाताओं की संख्या 4809 होगी। हालांकि इनकी वोटों की वैल्यू अलग-अलग गिनी जाती है। आपको बता दें, जिस तरीके से देखा जा रहा है कि आज भारत के सोलहवें राष्ट्रपति को लेकर के मतदान जारी है और बड़े-बड़े चेहरे जो है लगातार अपना मतदान करने के लिए पहुंच रहे हैं। इसी के साथ ही जिस तरीके से लगातार समर्थन मिल रहा है द्रौपदी मुर्मू जो कि एनडीए की उम्मीदवार है, और इसी के साथ ही तमाम जो सांसद इस वक्त voting करने के लिए पहुंच रहे हैं वो भी इस बात की सराहना कर रहे हैं जिस तरीके से एनडीए ने अपने उम्मीदवार का चयन किया है। प्रधानमंत्री Modi और Amit Shah के नेतृत्व में द्रौपदी मुर्मू को एनडीए का उम्मीदवार बनाया गया है, तो इसको लेकर भी हर तरफ चर्चा है और इसकी प्रशंसा की जा रही है। और इसी के साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि आज राष्ट्रपति जो कि भारत का सर्वोच्च पद होता है, इसके लिए एक अल्पसंख्यक और आदिवासी महिला का चुनाव कहीं ना कहीं लोकतंत्र की विशेषता को दर्शाता है और इसको लेकर ही जो तमाम विपक्षी दल हैं उन्होंने भी अपना समर्थन खुले तौर पर द्रौपदी मुर्मू को दिखाया, क्योंकि जिस तरीके से एनडीए की ओर से द्रौपदी मुर्मू को उतारा गया है राष्ट्रपति चुनाव को लेकर के, तो ये अपने आप में ऐतिहासिक है कि पहली बार भारत में किसी आदिवासी महिला को देश के सर्वोच्च पद यानी कि राष्ट्रपति चुनाव के लिए मनोनीत किया गया, उनका नामांकन किया गया और उन्हें ये भी कहा जा रहा है कि उनका जीतना लगभग तय है और ये जो मतदान है मात्र औपचारिकता है। और इसी के साथ ही अगर दूसरी ओर yashwant sinha को देखा जाए तो उनके समर्थन में जो दल है उनकी संख्या भी कम है और इसी के साथ ही देखा जा रहा है कि उनके समर्थन में भी बोलता हुआ कोई नजर नहीं आ रहा है। तो देखने वाली बात होगी, लगभग जहां सारे लोगों का मानना है कि द्रौपदी मुर्मू का जीतना लगभग तय है। इसी के साथ ही आपको बता दें, जहां आज मतदान हो रहा है तो इसी के साथ ही 21 जुलाई का इंतजार सभी को होगा, जब voting के दौरान इस बात की घोषणा होगी कि आखिरकार भारत का सोलहवां राष्ट्रपति कौन होगा। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।